वेस्ट जो फालतु चीजे होती है वो बिल्कुल उप्योगी हो सकती है फाइंड आउट फोर यूवर सेल फ्रोम दिस स्टोरी स्वाइमिस काने से पता लगाओ एक बार ट्रेवन कोर के माराजा ओडर ए ग्रांड डिनर इन इस प्लेश अपने माल में उन्होंने भववे डिनर का आदेश दिया इन अप्टर नून दोपर में बिफोर दिनर डिनर से पहले दे माराजा एंटर दे किचन माराजा ने किचन में प्रिवेश किया टू सर्वे डिसीज वहाँ से उन्होंने वेंजनों का सर्वे किया देट हैड बीन प्रिपेर्ड फोर दपीस्ट जो दावत के लिए तयार किये गे थे पीस्ट डावत डिसीज वेंजन वाट आर यू गोइंग टू डू विद दोज वेजिटेबल स्क्रेप्स वाट आर यू गोइंग आप क्या करने जा रहे हो दोज वेजिटेबल स्क्रेप्स इन सबजियों के टुकडों से हैं ये आज दकुछ उन्होंने रसोये से पूचा कुक रसोये से पुच्चा पॉइंटिंग टू दा बास्किट ओप स्क्रेप्स एक जो सब्जो के टुकडों से टोकरी भरी हुई थी उनकी और पॉइंटिंग संक्यत करते हुए नियर दा कुक जो की रसोये के पास में थी दा कुक रिप्लाइड रसोये ने जवाब दिया दे आर वेस्ट ये फाल्त चीजे हैं वी विल थ्रो देम अवे हम इनको फेकेंगे यू कांट वेस्ट ओल दीस बाइट तुम इन सभी टुकडों को बरबाद नहीं कर सकते एंड पिशीज ओप वेस्टेबल और सभी टुकडों को फाइंड वे टु यूज देम इनको उप्योग में लेने का तरीका डुंडो दा माराजा कमांडीड स्टेंड ले एंड वाग्ड वे माराजा ने सकती शादेश दिया और चले गए दा कुकवाज इनने पिक्स एंड कैप्ट श्टेरिंग रसोया पिक्स गोर सेंड कैप्ट श्टेरिंग गूरता रहा एड वेस्टेबल स्क्रेप्स सबजों के टुकडों की हो फोर सम टाइम तोड़ी देर के लिए सड़नली अचानक से एन आइडिया प्लेट अक्रोश इस माइंड अचानक से उसके मस्टिक में एक विचार आया ही टुक ओल दा वेस्टेबल स्बिट्स उसने सबजों के सारी टुकडी लिए बाच देम उनको धोया, क्लींड देम उनको साप किया वेल अच्छी तरह से देनी कट देम इन्टू लोंग स्ट्रीप्स तब उसने उन टुकडों को लंबे लंबे टुकडों में काटा इपुट देम इन दा हूज पोट उनल उसने उनको एक हूज पोट बड़े बरतन में रखा and placed it on the fire और इनको आग पे रख दिया टूकुक पकाने के लिए next आगे, he ground some pressed coconut आगे उसने कुछ ताजा नारे लिये green chili, हरी मिल्चिया ली, garlic टगेदर साथ में उन्होंने अद्रक भी लिया he added this paste उसने इस paste को मिलाया and some salt और कुछ नमक भी to the cooking vegetable पक्तिवी सबजी में a tempting smell एक ललाइत करने वाली गंद started coming from the pot बरतन स्याना शुरू हो गई now he whipped some curd तब उसने कुछ दई लिया and added to the curry इसको भी कड़ी में मिला दिया he also poured a few spoonful of coconut oil उसने कुछ चम्माच नारेल तेल भी उंडेला and decorated the dish with curry leaves और फिर उसने इस वेंजन को करी की पतियों से सजा दिया look behold आओ देखो the new dish was ready नई दिक्ष नया वेंजन तयारे the cook served this new dish to the guest Rasuya ने इस नया वेंजन को guest अतितियों को परोशा that evening उसाम को everyone was eager सब उत्सुकते to now जानने के लिए the name of the new dish नहीं किसका नाम the cook thought and thought Rasuya ने सोचा and सोचा then a name came to his mind तब उसके जमस्तिक में एक नाम आया he named it a while you while became famous all our Kerala a while पूरे केरला में famous हो गया and is now one of the dishes in the traditional Kerala place और अब ये एक मात्र वेंजन है Kerala के Keral के प्रमप्रागत तिवार का and imagine और कलपना करो it all come from a basket of west और ये सारा ही कास आया एक टोकरी भरे west जो सब्जियों के टुकडे थे उन्चे in apex situation hard to escape from एक ही स्थिति जिस से बतना मुश्किल हो place across the mind sudden think of अचानक से सोचना I low and behold देखो what a surprise आश्रे जनक traditional feast प्रमप्रागत दावत hard meal from many DC guests are served on a special occasion वह हर्दे विदार करने वाला बोजन जो अतित्यों को सावसरप प्रोशा गया था what were the preparation in the place for meal में किस के लिए किस की तयारी थी तो meal में दावत की तयारी थी पिष्ट की तयारी थी why did माराजा go into the kitchen in the afternoon माराजा कीचन में किस लिए गय थी दोपर को देखने के लिए की वाई दावत में क्या बन रहा है what had the cook planned to do with the vegetable scraps रसोय ने सब्जेव की तुकडे के लिए क्या योजना बनाई थी फैंकने की योजना बनाई थी true false king head ordered a dinner in the place true one no one hired hard of a taste it available before true the cook head plan to make another dish using the vegetable scraps इसमें आएगा false में के बदावाई लावड़ा में के रुई बनावका फिस्जेवाभा च्रोजना टारी देवावड़ 15 झाल झाल